नमस्कार किसान भाइयों, आधुनिक युवा किसान चैनल में आपका स्वागत है। हमारे नए वीडियो moong ki kheti के सीरीज़ का ये तीसरा वीडियो है मूंग की सिंचाई के लिए। तो मूंग में तीसरा पानी कब लगाना चाहिए, ये खेत की मिट्टी और पौधे की डिमांड के हिसाब से सही समय कौन सा है, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक मूंग में दूसरा पानी नहीं दिया है और दूसरा पानी कब देना है, अगर आप असमंजस में हैं तो आप हमारा पिछला वीडियो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं कि मूंग में दूसरा पानी कब देना चाहिए और टॉनिक उर्वरक कौन सा देना चाहिए, वो इस नाम से वीडियो बना हुआ है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि मूंग में तीसरा पानी किस स्टेज पे देना चाहिए, कितने दिन में देना चाहिए, पौधे को देखकर, मिट्टी, खेत की मिट्टी को देखकर सही समय कौन सा है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। और आपने तीसरा पानी कितने दिन में आप लगाते हैं वो आप कमेंट में ज़रूर बताएँ। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो बात करते हैं कि मूंग में तीसरा पानी कब देना चाहिए। तीसरे पानी से मतलब है कि एक पानी में तो मूंग उगते हैं, उसके बाद उसको छोड़कर तीसरा पानी यानी कि वो पलेवा का पानी हटा दें, तो उसको अगर आप काउंट नहीं करें तो उसके बाद में जो पानी अपन देते हैं उसकी बात हम कर रहे हैं, तो उसमें तीसरा पानी यानी कि लगभग ये लास्ट पानी हो सकता है। तो तीसरा पानी कब देना है इसकी हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं खेत की मिट्टी, यानी कि खेत में अगर नमी कम हो रही है, दरारें हल्की हल्की सी दरारें पड़ने लग गई हैं, तो आप उसमें पानी दें। तो पहला तो आप इस प्रकार से देख सकते हैं। दूसरा आप देख सकते हैं कि पौधे के जो पत्ते का जो कलर है वो वापस ग्रीन से जब डार्क होने लग जाता है हल्का हल्का सा, इसमें आप ज़्यादा डार्क ना करें, यानी ज़्यादा डार्क मतलब है कि पौधे की पानी की डिमांड ज़्यादा उसमें बढ़ेगी तो आपकी फ्लावरिंग स्टेज पर नुकसान हो सकता है। इसलिए हल्का हल्का सा पौधा जब डार्क कलर होने लग जाए तो आप उसमें पानी दे दें। तो एक आप ये देख सकते हैं। दूसरा, तीसरा आप कैसे देखेंगे कि आप फ्लावरिंग स्टेज देख सकते हैं। जैसे कि हमारे मूंग में आप देख रहे हैं कि बिल्कुल फ्लावरिंग स्टेज है और ज़्यादातर फलियां नीचे की साइड भी बन चुकी है। ये आप देख सकते हैं, ऐसी फलियां नीचे बन गई है और ऊपर फ्लावरिंग स्टेज है। तो तीसरा आप इस प्रकार से देख सकते हैं कि भरपूर जब फ्लावरिंग स्टेज उस पर आ जाती है तो वो एक स्पेस भी आप जज कर सकते हैं। हमारे मूंग में आप देख सकते हैं कि फ्लावर आपको दिख रहे हैं, ज़्यादातर फ्लावरिंग स्टेज भरपूर फ्लावरिंग स्टेज पर है। चौथा आप इस प्रकार से देख सकते हैं कि आप समय का का ध्यान रख सकते हैं, टाइम काउंट कर सकते हैं, यानी कि आपने दूसरा पानी दिया उससे लगभग आठ से दस दिन बाद आप तीसरा पानी लगा सकते हैं। जैसे आपका गुंजाइश हो लगाने की, तो आठ से दस दिन में अगर आप पानी देंगे तो आप भरपूर प्रोडक्शन आप ले सकते हैं कम पानी में। पौधे को बिना स्ट्रेस दिए या बिना जल्दी पानी दिए दो, दोनों ही कंडीशन में आप बढ़िया उत्पादन ले सकते हैं। तो ये चार फैक्टर हैं, आप इसको देखकर जज कर सकते हैं कि हमें मूंग में पानी कब लगाना चाहिए। एक तो खेत की मिट्टी देखकर, नमी, नमी कम हो रही है तो आप पानी दे दें, क्योंकि मिट्टी भी देखना ज़रूरी है, क्योंकि क्योंकि कोई सी मिट्टी अगर हल्की है तो उसमें पानी जल्दी लग जाता है, इसलिए आप वो भी देख सकते हैं। दूसरा आप पौधे के पत्ते का कलर देख सकते हैं, हल्का डार्क हो जाए। तीसरा आप देख सकते हैं फ्लावरिंग स्टेज, और चौथा आप देख सकते हैं समय कि आठ से दस दिन अगर दूसरे पानी हो गए हैं तो आप तीसरा पानी उसमें दे सकते हैं। तो ये चीज़ें आप उसमें कर सकते हैं। और स्प्रे की अगर हम बात करें कि इस स्टेज पर अच्छा प्रोडक्शन लेने के लिए, मैक्सिमम प्रोडक्शन लेने के लिए कौन सा स्प्रे हमें करना चाहिए, तो आप इस स्टेज पर जब फ्लावरिंग स्टेज के लगभग ज़्यादातर फलियां बन गई है और फ्लावरिंग स्टेज पर भी है, और तो इस स्टेज पर आप जीरो जीरो पचास एन पी के जीरो जीरो पचास का पाँच एम एल प्रति लीटर उसका उपयोग कर सकते हैं, यानी कि एक लीटर में पाँच एम एल। यानी कि अगर आपका बीस लीटर का पंप है तो आप सौ एम एल सौ ग्राम जीरो जीरो पचास का स्प्रे कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा, स्प्रे करने से जीरो जीरो पचास क्या काम करता है, तो जीरो जीरो पचास में पोटास आता है, और पोटास जो करता है कि फलियां अच्छी बनती है, मतलब ग्रोथ अच्छी लेती है, बड़ी फली, दाना भी बड़ा बनता है, दाना बोल्ड होता है और चमकदार दाना बनता है। तो ये पोटास के काम होते हैं। तो इस स्टेज पर आप जीरो जीरो पचास एन पी के जीरो जीरो पचास का स्प्रे कर सकते हैं। बाकी ये हमने हमारे मूंग की अगर हम बात करें तो ये सीखा वैरायटी है, बारह इंच पर हमने इसको बोए हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी हाइट हो गई है, ढाई फीट तीन फीट के लगभग, ढाई फीट के लगभग काफ़ी हाइट ले ली इस वैरायटी ने, क्योंकि ये ज़्यादातर जो नई वैरायटी होती है वो ज़्यादा हाइट लेती है। तो ये था आज का हमारा वीडियो कि तीसरा पानी हमें कब लगाना चाहिए। और इल्लियों का आप विशेष ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि इस मौसम में इल्लियाँ बहुत लग रही है और ज़्यादातर दवाइयाँ फेल भी हो रही है। तो आप दवाई देने के बाद भी ऑब्ज़र्व करते रहें कि अगर इल्ली है तो आप दोबारा उसमें स्प्रे करें, क्योंकि अगर इल्लियों ने अगर आपके फूल डैमेज कर दिए हैं, फलियाँ खा गई है, पत्ते खा गई है, तो फिर आप पानी किसी भी समय दें पर एक अच्छा प्रोडक्शन आप नहीं निकाल सकते हैं, या कोई सा अच्छा टॉनिक भी देंगे तो भी एक अच्छा प्रोडक्शन नहीं निकाल पाएंगे अगर आप समय पर कीटनाशक का स्प्रे नहीं करेंगे तो। तो ये हमारा आज का वीडियो था। आपकी फ़सल कैसे लगी है और आप कितने दिन में पानी देते हैं। तो जो वैरायटी आप देख रहे हैं लगभग पचपन पचास बावन दिन के बावन दिन के आसपास ये हो गई है बुआई की तारीख से अगर हम बात करें तो। तो इसमें हमने तीसरा पानी अब हमारा इसमें चल रहा है, तो बावन तिरपन दिन के आसपास हम तीसरा पानी इसमें दे रहे हैं। समय ये वैरायटी थोड़ा लेती है, लेट कटाई होती है और जितनी ज़्यादा जल्दी इसकी बुआई हो जाती है उतना ही ज़्यादा समय लेती है, और जितनी लेट बुआई हम करते हैं उतना कम समय इसका समय जो है घटता चला जाता है।
जैसे कि हमने अभी ये सबसे शुरुआत का जो मूंग है तो इसमें हमने दो मार्च को बोया तो ये लगभग सत्तर दिन से पहले इसकी कटाई नहीं होने वाली है। और बाद में जो हम बोते हैं लगभग बीस पच्चीस मार्च तक तो वो पैंसठ दिन, बासठ, पैंसठ दिन में इसकी कटाई हो जाती है। तो अलग अलग समय के हिसाब से, गर्मी के हिसाब से ये इसका टाइम ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होता रहता है। तो आपने कौन सी वैरायटी लगाई है कमेंट में हमें भी बताएँ। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।